जिले के नागणा थाना शित्र में चार दिन पहले घर से भागे एक लड़के वा लड़की को नागणा थाना पुलिस ने सोमवार को बाणमीर कलेक्टेट के आगे से पकड लिया नागणा पुलिस के मताबिक दो दिन पहले लड़की के परीजनों ने थाने में गुमशुत्की की दर्च रिपोर्ट करवाई थी पुलिस गुमशुत्की के मामले में दौनों से ही पूछ ताज कर जाच करने में चुट गई है बार में जले के नागना थाना शेत्र में चार दिन पहले अपने घर से भागे एक लड़के वर लड़की को नागना थाना पुलिस ने सोंबार को बार में कलिक्टिट के आगे से पकड़ लिया इसके बाद पुलिस दौनों को थाने लेकर गई नागणा पुलिस थाने के हेड कॉस्टेबल ने बताया कि दो दिन पहले ही लड़की के परिजनों ने थाने में गुमशुत की दर्च करवाई की उनकी बेटी बिना बताया चार दिन पहले किसी के साथ घर से भाग गई दो दिन तक परिजनों दोरा तलास करने पर भी वो नहीं मिले इसके बाद नागणा थाना पुलिस दोरा गुमशुत की दर्च कर लगातार उसकी तलास की जा रही थी वहीं सोब्वार को सुचना मिली की लाडका व लडटकी दोनों कलेक्टेट परिज से इस्तित कोर्ट में पहुच रहे और इसके बाद लड़की के परिजन वो पुलिस टीम में पहुची पलिस ने लड़की लड़का है बील है तो इस तासा है नागरा पुलिस ना सोमार को ततपता दिखाते हुए गुंशुद्गी के मामने में घर से भागी लड़की को बाड़ में कलेक्टेट के आगे से पकड़ लिया इसके साथ एक लड़के को भी पकड़ा है पुलिस ने दोनों को बारादम की मुक्मीर की सूचना के आदार पर की पुलिस दोनों को पकड़ने के बार नागरा थाने लेकर रही चाहां फिलाल उन से पूस्ताज की जा रही है साथ ही घर से भागने है उनके मक्सद को लेकर जानकरी जुटाई जा रही है